जब बात आती है पूरे भारत, पूरे हिंदुस्तान की, तो आपको सबको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको लेकर के चलना होगा, ना कि वहाँ पर आप ब्राह्मण को बाहर निकाल दीजिएगा भारत से।
ब्राह्मण भारत छोड़ो, और जस्ट थोड़ी सी आगे लिखते हैं ब्राह्मण और बनिया भी भारत छोड़ो।
एक अंगुली हमारे APJ Abdul Kalam के तरफ नहीं उठा था। क्यों नहीं उठा था? क्योंकि सब किसी की औकात नहीं थी उनके खिलाफ बोलने की, नॉलेज की बात थी वहाँ पर, क्योंकि उनका इतना नॉलेज था, उनका इतना सम्मान था।
अगर किसी और जाति या किसी और धर्म के खिलाफ भी लिखेंगे तो हम ऐसे ही डिबेट में बोलेंगे ये गलत है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि हम बनिया हैं, हम ब्राह्मण हैं, नहीं नहीं।
को सीधे उनसे अगर उनका इतिहास पूछेंगे ना, तो इतिहास कुछ नहीं था, वो जबरन इतिहास बनाते हैं, जबरन इतिहास पढ़ाते हैं। मतलब जाति, रिलीजियस को लेकर के, कास्ट को लेकर के लगातार कहता है कि तुम मुस्लिम हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो। अरे भैया वो छोड़िए ना, आप मुद्दे की बात करिए। आप सबसे पहले एक इंसान हैं, आप एक भारत के नागरिक हैं।
JNU हमारे भारत का एक ऐसा यूनिवर्सिटी है, एक ऐसा नाम है जिसने ना जाने कितने नेता को पैदा किया, कितने आईएएस अफसर को पैदा किया। ये वही JNU है जहाँ भारत तेरे टुकड़े होंगे के आंदोलन लगते हैं, नारे लगते हैं। ये वही JNU है जहाँ से बहुत बड़ी बड़ी पार्टियों का निर्माण हुआ है। ये वही JNU है जो एक कॉलेज से निकल के पूरे देश पे आप कह सकते हैं बदलाव ला सकती है। ये वही JNU है। अब इस JNU में कुछ ऐसे नारे लग रहे हैं, अभी आप लोगों ने देखे होंगे, ब्राह्मण भारत छोड़ो, और जस्ट थोड़ी सी आगे लिखते हैं ब्राह्मण और बनिया भी भारत छोड़ो। ये हमारा कौन सा यूनिवर्सिटी है, कैसे लोग हैं। कल तक पाकिस्तान कभी जिंदाबाद के नारे लग रहे थे, कभी भारत टुकड़े होने के नारे लग रहे थे, इस सब के नारे लग रहे थे, और अब जाति पे आ गए हैं। तो यहाँ पे हमारे साथ अंकित जी हैं, इनसे भी थोड़ा सी इस पे चर्चा करेंगे। ये जो JNU है, ये बहुत आप समझ सकते हो स्कॉलर लोग जाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट जाते हैं, उसमें कोई दो मत नहीं है। यहीं से kanhaiya Kumar भी निकले हैं बेगूसराय की धरती से, जो बहुत अभी नाम कमा रहे हैं, सुर्खियाँ बटोर रहे हैं। चलिए उनका बात अलग है, लेकिन इस चीज़ को आप देखते कैसे हैं, जातिवाद कहाँ जा रहा है, स्टूडेंट में कहाँ जा रहा है, बताइए।
सबसे पहली जो बात आपने कहा कि ब्राह्मण भारत छोड़ो, और फिर बाद में किया जाता है भारत ब्राह्मण और बनिया भारत छोड़ो।
भारत
अब सबसे पहले आपको हम बता दें, आपसे अगर इतिहास की बात की जाए, आपका अगर इतिहास अगर आपको पता होगा तो आप ये भी पता कर लीजिएगा कि हमारे देश के राष्ट्रपति अब्दुल कलाम जी जब बने थे, एक अंगुली उनकी तरफ नहीं उठा था।
APJ Abdul Kalam जी
एक अंगुली हमारे APJ Abdul Kalam के तरफ नहीं उठा था। क्यों नहीं उठा था? क्योंकि सब किसी की औकात नहीं थी उनके खिलाफ बोलने की, नॉलेज की बात थी वहाँ पर, क्योंकि उनका इतना नॉलेज था, उनका इतना सम्मान था कि कोई उनके खिलाफ बोल नहीं पाया।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, हमारे भारत में हमेशा कहता है मुस्लिमों और धर्म को लेकर बात होती है, तो क्या कुछ ऐसे नेता या कुछ ऐसे नाम हैं जिन्होंने कहा था कि APJ Abdul Kalam मुस्लिम है इसलिए उनको राष्ट्रपति नहीं बनना चाहिए? किसी ने कहा था क्या?
बिल्कुल नहीं, वही वही तो बोल रहा हूँ, ये वो बताएंगे।
क्यों नहीं कहा था भाई? क्यों नहीं कहा था? अगर मुस्लिमों को टॉर्चर किया जाता है। कुछ जगह होता है, मैं इस बात से नहीं कह सकता, कुछ जात में हर जगह आ, होते हैं, वो बैड एलिमेंट हर जगह होते हैं, लेकिन किसी ने ये बात नहीं उठाया।
देखिए, मैं मैं एक बात
फिर अगर कोई आज उठा रहा है कि बनिया या ब्राह्मण हो, कोई भी हो सकता है, बहुत टैलेंटेड लोग हो, हो सकता है बहुत विद्वान लोग हो, अच्छे भी लोग होंगे, खराब भी लोग होंगे, सिर्फ ब्राह्मण है आप भारत छोड़ो, क्यों भाई?
मैं मैं वैसे लोगों को ये भी बोलना चाहूँगा, आप अपना इतिहास पढ़ लीजिएगा, इतिहास में आप कहीं नहीं थे। उनको सीधे उनसे अगर उनका इतिहास पूछेंगे ना तो इतिहास कुछ नहीं था, वो जबरन इतिहास बनाते हैं, जबरन इतिहास पढ़ाते हैं।
नहीं अंकित जी, एक बात मैं पूछना चाहता हूँ, जब हमारे इतिहास की बात होगी, जब हमारे चाणक्य की बात होगी, जब हमारे अशोक सम्राट की बात होगी, जब ये सब की बातें होंगी, तो हर कास्ट के जो बलिदान दिए हैं, जो वीर महान लोग हुए हैं, उन सभी का चर्चा आएगा। तो क्या वहाँ पे जो ब्राह्मण है या बनिया है जिन्होंने देश को मजबूत किया, हमारा इतिहास गौरवान्वित किया, उसका नाम हटा दीजिएगा तो हमारा इतिहास बचेगा क्या?
बचेगा क्या?
मैं ये बात सवाल पूछना चाहता हूँ।
बिल्कुल, मैं वही तो मैं सबसे पहला लाइन में बोला, जब APJ Abdul Kalam जी को, हमारे बहुत सबके आइडियल भी है वो, जब उनको राष्ट्रपति बनाया गया था किसी ने सवाल नहीं खड़ा किया था। क्यों नहीं किया था? क्योंकि वो उसके लायक थे, वो उसके हकदार थे। राष्ट्र नहीं हुई थी।
नहीं, उनके धर्म को लेकर टिप्पणी नहीं हुई।
तो जब ब्राह्मण समाज में भी कुछ वैसे लोग हैं जो जिनके खिलाफ कोई बोल नहीं सकता, इसलिए नहीं बोल सकता क्योंकि उसके हकदार होते हैं, वो उस लायक होते हैं, उनका अधिकार होता है।
हम्म, बिल्कुल। और ये जो है ना, ये सारे जात में, सारे में है। अगर किसी और जाति या किसी और धर्म के खिलाफ भी लिखेंगे तो हम ऐसे ही डिबेट में बोलेंगे ये गलत है।
बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि हम बनिया हैं, हम ब्राह्मण हैं, नहीं नहीं, किसी भी, किसी भी धर्म के खिलाफ होगा तो हम बोलेंगे। जी।
देखिए, सबसे पहली बात, हमारे पूरा देश को जो भी एक मतलब करप्ट बनाते जा रहा है, खोखला करता जा रहा है ना, जातिवाद।
हम्म।
ठीक है, जातिवाद जो होता है ना, मतलब जाति, रिलीजियस को लेकर के, कास्ट को लेकर के लगातार कहता है कि तुम मुस्लिम हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो। अरे भैया वो छोड़िए ना, आप मुद्दे की बात करिए। आप सबसे पहले एक इंसान हैं, आप एक भारत के नागरिक हैं और नागरिकता के तहत सोचिए, अपने समाज के तहत सोचिए, ना कि अपने जाति अपने धर्म के तहत सोचिए।
अच्छा अंकित जी, कुछ कमेंट आएंगे, आ, कुछ लोग ये कहेंगे ऐसे नारे तो हिंदुस्तान में लगे ना कि अगर आप देश की बातें नहीं कर सकते, जय हिंद नहीं बोल सकते, वंदे मातरम नहीं बोल सकते तो पाकिस्तान, ये नारा लगता है देशद्रोही भारत छोड़ो, अच्छा लगता है।
हम्म। आपको
जो देशद्रोही है वो कोई कास्ट कोई धर्म नहीं है, जो देशद्रोही है चाहे किसी भी धर्म में हो, किसी भी जात में हो, भारत छोड़ दो।
बिल्कुल सब देश देखिए, सबसे पहली बात, सबसे पहली बात मैं हमेशा से बोलता आया हूं और अभी भी बोलूंगा, इस वीडियो में भी बोलूंगा, <coughs> जाति धर्म कुछ कोई चीज़ नहीं होती है, कहीं ना कहीं माना जाता है।
हम्म।
अब आपको धर्म, धर्म को लेकर के आगे बढ़ना है तो वो आपका अपना, आपका पर्सनल विचार होगा। अगर मैं हिंदू धर्म को अगर आगे बढ़ाने का काम करता हूँ या हिंदू धर्म को सपोर्ट करता हूँ तो वो मेरी अपनी, अपनी बातचीत होगी, मेरी अपना राय होगा, है ना। उसमें ना आप कुछ बोल सकते हैं ना मुझे कोई व्यूअर्स बोल सकते हैं, क्योंकि मेरी जो राय है, मैं लगा मेरी राय को तो कोई बदल नहीं सकते, मेरी सोच को कोई बदल नहीं सकते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं जब बात आती है पूरे भारत, पूरे हिंदुस्तान की, तो आपको सबको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको लेकर के चलना होगा, ना कि वहाँ पर आप ब्राह्मण को बाहर निकाल दीजिएगा भारत से, ना कि आप मुस्लिम को निकाल दीजिएगा बाहर, ना कि आप सिख को निकाल दीजिए बाहर, ना ईसाई को निकाल दीजिएगा बाहर। आपने जिस तरह से इस तरह की मानसिकता अगर दिखाई है तो कल को आपको
नहीं नहीं अंकित जी, मेरा वो सवाल, मेरा सिंपल से सवाल है, JNU में लिखा गया ब्राह्मण भारत छोड़ो, बनिया भारत छोड़ो, तो ये नया आपने देखा क्या कहीं क्या लिखा हुआ है?
हम्म। हम्म।
ऐसा तो बहुत बार लिखा गया कि कुछ जगह पोस्ट हमने देखा है कि bjp को वोट नहीं देने वाले देशद्रोही हैं, भारत छोड़ो।
हम्म।
अंतर क्या है? ये नहीं, अंतर क्या है?
अंधभक्त, देशभक्त जो भी होता है, ये सब लाइन लिखते हैं।
जय हिंद नहीं बोलोगे तो भारत छोड़ो, तुम पाकिस्तानी हो, तो शायद यही बात है, दोनों में कुछ अंतर है क्या बताएं?
अंतर अंतर सबसे पहली बात आपको बता दूं, ये कुछ है नहीं। पहला बात, ये सब एक राजनीतिक मोहरा है। यहाँ पर देखिए अभी क्या होता है, हमारे पूरे भारत हिंदुस्तान में क्या होता है, सुर्खी में सुर्खी बनने के लिए, हाईलाइट होने के लिए, टीआरपी पाने के लिए, खुद को फेमस करने के लिए एक लाइन कुछ विवादित कर दो। अभी पूरे हर जगह भोजपुरी इंडस्ट्री में होता है, आपको हमारे पूरे समाज में होता है, आप यूनिवर्सिटी में होता है, जहाँ जाइए, Politics में भी होगा, हर जगह जाइएगा ना तो आपको क्या किया जाएगा। आजकल पहले तो होता था क्या, कुछ अच्छा काम करने के बाद जो आप ट्रेंड में जाते थे, आगे बढ़ते थे, वो चलता था। अब क्या हो गया कि आप जाति धर्म पे भी बोलिएगा, उल्टा भी बोलिएगा ना तो आपको ऊपर लाया जाएगा, आपको प्रमोट किया जाएगा। तो आपने, आपका जो सवाल था कि Politics में जो होता है कि एक दूसरे के खिलाफ बोल करके वहाँ पे चलता है कि आप bjp को वोट नहीं देंगे तो देशद्रोही हो जाइएगा, उसी तरह यहाँ पर भी वही मुद्दा किया गया। बस किया ये, बस फर्क इतना है कि यहाँ पर कॉलेज के नाम पर, JNU के नाम पर, क्योंकि JNU अभी बहुत विवादित यूनिवर्सिटी बन गया है। JNU जहाँ पर एक समय हुआ करता था, वहाँ से बड़े बड़े नेता, बहुत नेता वहाँ से निकले हैं और हमारे बिहार, हमारे पूरे देश को बढ़, बढ़, आगे बढ़ाने में, बदलने में बहुत बड़ा उनका योगदान भी रहा है। लेकिन अब वही JNU बन चुका है जो विवाद, सिर्फ विवाद के नाम से जाना जाता है।
देखिए यहाँ पे हुआ क्या है, मैं एक बात बताता हूँ, देश को एक अलग मोड़ पे ले जाने की फिर से कोशिश हुई जो चुनाव में होता है, कुछ ऐसा पोस्ट, कुछ भड़का लो ताकि लोग आपस में लड़ें, जो हमेशा होता है। और अंतर क्या है वो अंतर मैं बता देता हूँ। जब बोला गया कि bjp को वोट नहीं देने वाले पाकिस्तानी देशद्रोही हैं, ये गलत है, ये गलत है। लेकिन उसने क्या कहा, जो वोट नहीं देंगे, समझिएगा कौन जात नहीं बोला, मुस-, ये नहीं बोला मुस्लिम, सारे मुस्लिम नहीं, हमेशा समझिए कभी भी बोला गया ना इस चीज़ को, वो गलत है, गलत तो गलत होता है। चलिए इस बातों को छोड़ते हैं। अब हम एक बात आपसे पूछना चाहते हैं, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री ऋषि सुनक जी बन गए, बहुत बड़ी ताली, बहुत बड़ी ताली। अब हम एक बात पूछना चाहते हैं, लोगों ने बहुत बड़े बड़े पोस्ट किए कि जिसने हम पे अधिकार जताया इतने साल तक, वहाँ पे, वहाँ पे हमारा जो है नागरिक जो है प्रधानमंत्री बन गया, बहुत अच्छा।
जिसने पर राज किया, परचम लहराया, परचम लहराया,
सीखा क्या आपने? कुछ नहीं सीखा।
कुछ नहीं।
अब हम एक बात बताते हैं, जिसने हम पे इतने साल तक हुकूमत किया, अब वो टैलेंट देख के हमारे में से लोगों को अब वो प्रधानमंत्री तक बना रहा है, यानी उसने टैलेंट को ज़्यादा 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 इज्जत दिया और उस चीज़ पे को देखा, तभी उनका, क्योंकि उनको देश बढ़ाना है।
बिल्कुल। टैलेंट ही देखा जाता है
हम क्या है, हमने ताली बजा लिया और हम आज भी जात पे पड़े हुए हैं, हम टैलेंट पे पड़े ही नहीं है। हम अब पूछना चाहते हैं, इतिहास मिटा दो, चाणक्य कौन है?
बस।
ये वही चाणक्य जो पूरे विश्व में अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। कौन है चाणक्य? ब्राह्मण है, हटा दो। ऐसे बहुत सारे ब्राह्मण हैं। मैं सिर्फ ब्राह्मण की बात करूँ, हर जात में बहुत लोग हैं, बहुत ऐसे लोग हैं, बहुत क्रांतिकारी लोग हैं।
नहीं, ब्राह्मण की बात आप इसलिए कर रहे हैं, ब्राह्मण की बात
आज अगर आज अगर मैं कह देता हूँ किसी भी जात को लेके, तो समझिए कि उनके जो पूर्वजों ने जो इस भारतीय हिंदुस्तान को बनाने में मदद किया, मैं उनका उनका अपमान कर रहा हूँ, चाहे किसी भी जात का हो, कोई भी हो, ऊंच नीच।
बलिदान दिया,
आज एस टी एस सी सारे कास्ट में विभाजन हो गया, सब कुछ हो गया, मानता हूँ, लेकिन उनके पूर्वजों ने तो इस भारत को बनाने में मदद किया होगा, अपना जान दिया होगा, तो मैं कैसे किसी जात वाले को खराब कर सक कर सकता हूँ?
बिल्कुल। और और अब क्या होगा, JNU के मैं आपको भविष्य बता देता हूँ वहाँ पे क्या होगा।
हम्म हम्म
<clears throat> एक बार फिर से kanhaiya Kumar हाईलाइट होंगे JNU के नाम से, क्योंकि इलेक्शन आने वाला है ना।
हम्म हम्म
JNU के kanhaiya Kumar फिर से हाईलाइट होंगे, क्योंकि kanhaiya Kumar भी प्रवक्ता हैं, congress के भी बन चुके हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उलटफेर होना है।
हम्म हम्म
JNU के नाम पे अभी इतना राजनीति होगा, JNU के बड़े बड़े नेता बाहर निकलेंगे, क्योंकि अब ये ये सब होता है, माहौल क्या होता है कि जो JNU में बहुत दिन से पल भर के बड़े हो रहे थे, अब उन नेताओं को बाहर आने का समय हो गया है, तो कोई एक कंट्रोवर्सी करके अब बयानबाजी करके बाहर निकलेंगे, फील्ड में उतर जाएंगे।
हम्म
तो नेता का यहाँ पे क्या होगा, जन्म हो रहा है, JNU से हो चुका था।
और पत्र, पत्रकार का भी वहाँ पे अब तांता लगेगा, बसेरा लगेगा। लास्टली हम इस वीडियो से एक ही चीज़ कहना चाहते हैं कि देखो डेवलप्ड कंट्री क्या होता है, कि इंग्लैंड को देखो, मैं उसकी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, उसने हम पे हुकूमत किया, हाँ उसने हम पे हुकूमत किया, लेकिन हाँ इस बात की हम तारीफ करेंगे, उसने टैलेंट को ज़्यादा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम्म
तारीफ क्यों नहीं करेंगे? नहीं तारीफ करेंगे, तारीफ करेंगे, क्यों नहीं करेंगे तारीफ? जब आप टैलेंट को बढ़ावा देने, अब अगर वहां पे भी जातिवाद करता, कहता अरे तुम भारतीय निकलो यहाँ से, तो क्या होता?
सोचिए, यही चीज़ है कि हम ये कहना चाहते हैं उनसे ज़रा सीखने, डेवलप्ड कंट्री से सीखने की ज़रूरत है। हम लोग उनसे क्या नंगापन सीखते हैं, हाँ हम लोग उसकी पश्चिमी जो वेस्टर्न कल्चर है उसको सीखते हैं, लेकिन जो हमको सीखना चाहिए वो नहीं सीखते।
हम्म
ये सीखना चाहिए कि टैलेंट को इस कदर इज्जत देता है और इस कदर आगे विकास करना चाहता है कि टैलेंटेड बिहार इंडिया के लोग को वो प्राइम मिनिस्टर बनाने को तैयार है। हम नहीं तैयार है, हम अपने जात वाले नेता खोज रहे हैं, हम आज भी धर्म के नेता खोज रहे हैं।
अमरजीत जी, एक चीज़ से अभी तक कोई नहीं सीखे हैं, टैलेंट की बात की जाती है ना, तो इसी से पता चल जाना चाहिए कि हमारे भारत में कोई भी, चाहे कोई भी इंजीनियर हो जो कि बड़ा बड़ा मतलब बहुत अच्छा टैलेंटेड हो, तो इंडिया में उसको सम्मान नहीं मिल पाता है, लेकिन वही उसको फॉरेनर आते हैं, एक करोड़ का पैकेज दे करके उठा के ले जाते हैं।
बिल्कुल।
क्यों? ये सम्मान दिखता है कि हमारे जो यहाँ पे भारत के जो कोई स्टूडेंट है, कोई टैलेंटेड पर्सन है, तो उसको मौका देता है क्या सम्मान दे करके। वही हमारे भारत में वो समझ नहीं पाता है क्या हो रहा है।
और यहाँ पे कुछ चंद ऐसे लोग हैं जो इन चीज़ों को बढ़ावा देते हैं, जाति धार्मिक पे लड़ाई करते हैं और बाद में बोलते हैं ब्रेन ड्रेन क्यों हो रहा है, इन द सेंस कि इंडिया के जो अच्छे टैलेंटेड लोग हैं बाहर क्यों बस रहे हैं। अरे क्यों बना बसे, जब तुम कहोगे एक जात वाले को, चाहे किसी भी जात को लेके लेके कह दो कि तुम भारत छोड़ो, तो समझ रहे हो तुम उसमें टैलेंटेड लोगों को क्या दुख हो रहा होगा। तो इन चीज़ों को बढ़ावा देने की ज़रूरत है ना, वहाँ पे मीडिया को ज़्यादा कवरेज करने की ज़रूरत है और ऐसे लोगों का विरोध करने की ज़रूरत है। और हम लोगों को आगे अगर बढ़ना है जाति धर्म से उठ के सोचना होगा। और ऐसा एक हम लोगों को मतलब जैसे इंग्लैंड ने पूरे वर्ल्ड लेवल पे एक उदाहरण पेश किया, एग्जाम्पल दिया, वैसे एग्जाम्पल हम लोगों को भी देना कि हम लोग भी जाति धर्म उठ के टैलेंट पे बात करें, जो जैसा हमने APJ Abdul Kalam के साथ और सैकड़ों बार किया है और पूरे वर्ल्ड को, विश्व को दिखाया है कि हम कहाँ पे हैं और हमारा इतिहास क्या है, उस चीज़ को दिखाने की ज़रूरत है। तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए और अपना कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर बताइए और बताइए कि हमारा समाज चुनाव के नाम पर देश कैसे बढ़ रहा है, नेताओं के की कठपुतली हम बनते जा रहे हैं, क्या इससे हमारा देश का विकास होगा? ये सवाल आप लोगों को सोचना चाहिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर।
और आपको हमारा यह प्रयास, कोई भी बात को, किसी भी मुद्दे को लेकर के जो हमारी जो बातचीत हुई, अगर आपको इसमें हमारी कोई कमी दिखे तो आप वो भी हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि अगले वीडियो में हम इस मुद्दे को फिर से एक बार उठाएं और जो भी हमारी कमी थी उसको पूरा करें।
जी बिल्कुल। और क्या आगे टॉपिक होना चाहिए और किस तरीके से हम आगे देश को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को ज़रूर रखिए। थैंक यू, जय हिंद।